Rahul Gandhi slam centre, नोटबंदी की एकमात्र सफलता अर्थव्यवस्था का डूबना है, Rahul Gandhi का केंद्र पर तंज। कांग्रेस नेता Rahul Gandhi ने एक बार फिर केंद्र की नरेंद्र Modi सरकार पर तंज कसा है। नोटबंदी को लेकर विपक्षी दलों ने रविवार को नरेंद्र Modi के नेतृत्व वाली सरकार पर निशाना साधा और कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi ने कहा कि 2016 के इस कदम की एकमात्र दुर्भाग्यपूर्ण सफलता भारत की अर्थव्यवस्था का डूबना है। Rahul Gandhi ने मीडिया की एक खबर के स्क्रीनशॉट को टैग किया, जिसमें भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई की वार्षिक रिपोर्ट का हवाला देते हुए कहा गया कि पाँच सौ रुपये के जाली नोट में सौ प्रतिशत और दो हज़ार रुपये के जाली नोट में पचास प्रतिशत की वृद्धि हुई है। ये दोनों नोट पाँच सौ रुपये हज़ार रुपये के पुराने नोट पर प्रतिबंध लगाने के बाद जारी किए गए थे। कांग्रेस नेता ने एक ट्वीट में कहा कि नोटबंदी की एकमात्र दुर्भाग्यपूर्ण सफलता भारत की अर्थव्यवस्था का डूबना है। तृणमूल कांग्रेस टीएमसी के नेता डेरेक ओब्रायन ने भी आरबीआई की रिपोर्ट को लेकर सरकार पर निशाना साधा। टीएमसी नेता ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi, नमस्कार, नोटबंदी याद है? आपने नोटबंदी पर क्या वादा किया था कि सभी जाली मुद्रा खत्म हो जाएगी? यहाँ आरबीआई की नई रिपोर्ट आई है, जिसमें कहा गया कि जाली नोट की संख्या बढ़ गई है। शिवसेना सांसद प्रियंका चतुर्वेदी ने भी आरबीआई की रिपोर्ट को लेकर नरेंद्र Modi सरकार पर निशाना साधा और कहा, नोटबंदी के फायदे में से एक को महसूस किया जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ने काले धन की समस्या खत्म करने और आतंकवाद के वित्त पोषण को रोकने के उद्देश्य से 8 नवंबर 2016 को हज़ार रुपये और पाँच सौ रुपये के पुराने नोट को चलन से बाहर करने की घोषणा की थी।